शिक्षक साथियों नमस्कार, मेरे चैनल EDUCATOR JI में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। यह वीडियो नियोजित शिक्षकों को मिलने वाले राज्यकर्मी के दर्जा का समय, होने वाली सक्षमता परीक्षा अपडेट एवं संशोधित विशिष्ट शिक्षक नियमावली को जारी किए जाने वाले समय से है। इस वीडियो में यह भी जानेंगे कि क्या नवंबर माह में ही नई शिक्षक नियमावली जारी हो जाएगी तथा क्या दिसंबर माह में सक्षमता परीक्षा नियोजित शिक्षकों की होने वाली है। तो आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सचिवालय से न्यूज है कि राज्यकर्मी के दर्जे वाली विशिष्ट शिक्षक नियमावली में संशोधन जारी है और कैडर पर बात चल रही है। बात यह चल रही है कि नियोजित शिक्षकों को और बीपीएससी शिक्षकों को एक ही कैडर में रखना है या अलग-अलग। वहीं सक्षमता परीक्षा पर अपडेट है कि यह परीक्षा अनिवार्य नहीं होगा, अर्थात जो शिक्षक तीन प्रयास में परीक्षा पास नहीं करते हैं तो भी वे नियोजित शिक्षक के पद पर बने रह सकते हैं। न्यूज है कि बात अब इस पर चल रही है कि जो नियोजित शिक्षक परीक्षा में किसी भी प्रयास में नहीं बैठेंगे तो उनका क्या करना है, उन्हें अनुत्तीर्ण माना जाएगा या और कुछ उनके लिए नया नियम बनेगा। जैसे जैसे नवंबर माह अंतिम चरण में चलता जा रहा है, वैसे वैसे नियोजित शिक्षकों की बेचैनी बढ़ती जा रही है। वे इसी ऊहापोह में है कि सक्षमता परीक्षा की तैयारी किस आधार पर किया जाए। इसी बीच सत्ता पक्ष के घटक दल के एक कांग्रेसी प्रवक्ता का बयान आया है कि किसी भी हाल में 2024 अर्थात नया साल आने से पहले सभी नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा मिल जाएगा। उन्होंने जबरदस्त दावा किया है, जिसका वीडियो क्लिप आप पीछे के वीडियो में देख चुके हैं। तो स्पष्ट है कि सक्षमता परीक्षा दिसंबर में हो जाएगी और यदि सक्षमता परीक्षा दिसंबर में होगी तो संशोधित शिक्षक नियमावली इसी माह जारी होगी, यह अनिवार्य है। न्यूज तो यह भी आ रही है कि संशोधित शिक्षक नियमावली पहले पूर्व की भांति शिक्षा विभाग के वेबसाइट पर अपलोड कर दी जाएगी। इसके बाद उसे कैबिनेट में मंजूरी दे दी जाएगी, क्योंकि इसी के अंतर्गत शिक्षकों और शिक्षक संघों की प्रतिक्रिया भी विभिन्न मीडिया के माध्यमों से सरकार तक पहुंच जाएगी। क्योंकि माननीय मुख्यमंत्री इस बार किसी भी हाल में नियोजित शिक्षकों से तकरार के पक्ष में नहीं है। वे सभी नियोजित शिक्षकों को साथ लेकर चलना चाह रहे हैं। यहाँ यह मेंशन करना जरूरी नहीं कि वे ऐसा क्यों चाह रहे हैं, क्योंकि ये सभी नियोजित शिक्षकों को पता है। आगे जो भी अपडेट बनेगा आप तक पहुंचाया जाएगा। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।